हाय गाइस, आपका स्वागत है मेरे चैनल में और आपके सामने दो ट्रेलर के बारे में एक साथ बात करने वाला हूँ। सबसे पहले तेजस के बारे में और गणपत के बारे में लेटर ऑन वीडियो में बात करूँगा। तेजस का कल ही ट्रेलर आया था और गणपत का आज ही रिलीज़ हुआ है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा तेजस के बारे में, कल उसका जो ट्रेलर लॉन्च हुआ था। और सबसे पहले यार थोड़ी अच्छी सी बात करूं, अगर मुझे क्या चीज़ें उसमें अच्छी लगी। एंड सबसे पहली चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो फीमेल लीड है, वैसे भी यार बॉलीवुड में बहुत कम फीमेल लीड, मतलब वुमेन सेंट्रिक फिल्में कम ही बनती हैं। एंड कंगना एक तरह से एक रिप्रेजेंट करती है, कोई भी फिल्में उनकी आती हैं उन पे ही बेस्ड होती हैं।
इस देश को अगर माँ की तरह समझकर प्यार नहीं कर सकते तो वो समझ लो जिसे सबसे ज्यादा प्यार करते हो।
I am sure अगर इसमें कोई और हीरोइन होती तो मुझे नहीं लगता बहुत ही डल ये ट्रेलर लगता, बट उनकी वजह से ही ट्रेलर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है। उनकी जो एक सादगी है, और भले ही उनका कुछ भी ओपिनियन कितना ओवर द टॉप रहती है हो अपनी रियल लाइफ में, बट यार फिल्म में उनकी एक्टिंग में वो दिखता नहीं है, बहुत ही ग्राउंडेड एक्टिंग लगती है। यहाँ पे भी ओवर द टॉप डायलॉग्स उनको नहीं दिए गए हैं और ट्रेलर में बहुत अच्छी दिख रही हैं वो, और उनकी परफॉर्मेंस भी, उनको जो डायलॉग दिए गए हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। अब इसके आते हैं जो मुझे बैड एक्सपेक्ट लगे, बहुत सारे हैं। और सबसे पहले अजीब मुझे चीज़ लगती है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है यार, मैं थोड़ा अब मैंने पहले ही बताया था, अभी जो कुछ रिसेंटली फिल्म आई थी यार, आई डोंट अंडरस्टैंड कि अभी भी पता नहीं हिंदी फिल्म में क्यों फेटिश है पाकिस्तान को लेके, और इतना रेलिवेंस पाकिस्तान का अब रियल लाइफ में नहीं है रियलिटी में, बट फिल्मों में अभी भी दिखता है। तो वो चीज़ मैं ऊब चुका हूँ उससे कि बार बार पाकिस्तान, कुछ और नए विलन्स हो या कुछ और चीज़ें हों तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। उसकी वजह से मैं मैं तो ऊब चुका हूँ पर्सनली। मुझे ऑडियंस को मज़ा आता है, एक पाकिस्तानी इंडिया पाकिस्तान का मैच हो या कोई भी पाकिस्तान का अगर फैक्टर आता है तो लोग बहुत एक्साइटेड होते हैं, बहुत नंबर्स में आते हैं, तो वो मेकर्स भी जानते हैं, बट पर्सनली मैं इन्जॉय नहीं करता हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंटली जिसकी चीज़ जो मुझे ख़राब लगी, इसके बहुत ख़राब विजुअल्स, मतलब एक एरियल फिल्म है, तेजस फिल्म बन रही है और इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट सीन्स जो हैं वो एरियल्स के शॉट होने वाले हैं और उसमें काम नहीं किया गया है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगे और ऐसा मुझे ऐसा लगा कि पी एस टू की कोई मैं गेम देख रहा हूँ और इतने कन्विंसिंग नहीं थे। मैं ये नहीं कह रहा कि इसको टॉप गन जैसे बना दो, बट यार हमने देखा है बॉलीवुड फिल्म्स में अब थोड़ा क्वालिटी बेहतर होगी। हम आपने रनवे थर्टी फोर देखी होगी, उसमें आपने देखे होंगे एरियल शॉट्स, जो एरोप्लेन के सीन थे, जो विजुअल्स थे, काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, काफ़ी बेटर थे, तो यहाँ भी यूज़ कर सकते थे। वही बात है यार, विल पावर और कमिटमेंट की बात है, तो वो चीज़ शायद मुझे अच्छी नहीं लगी, मुझे बिल्कुल भी कन्विंसिंग नहीं लगे। कुछ शॉट बहुत ही ज़्यादा फेक थे, वो बिल्कुल बिल्कुल रियलिटी से बाहर निकाल रहे थे, तो ये चीज़ मुझे ट्रेलर की ख़राब लगी। बाकी मैं इतनी जल्दी जज नहीं करूँगा फिल्म को, और मे बी ऑडियंस फिल्म को देखने आए, धाकड़ में भी ऐसा लगा था कि ऑडियंस आएगी, बट ऑडियंस का कुछ पता नहीं है, तो लेट्स सी इस फिल्म का क्या होता है, वो तो वक्त बताएगा। दूसरे ट्रेलर पे आता है गणपत।
टीजर देखा था, टीजर से मुझे आइडिया हो गया था फिल्म कैसी होने वाली है, ट्रेलर कैसे होने वाला है और फिल्म भी कैसे होने वाली है, एक आइडिया मिल चुका था। यहाँ पे भी एग्जैक्टली ऐसा ही मुझे लग रहा है यार, एक एवरेज बॉलीवुड डिस्टोपियन टाइप की फिल्म ये लग रही है और मुझे लग नहीं रहा ये विकास बहल ने डायरेक्ट करी है। मुझे ऐसा लग रहा है यार इन्होंने ये किसी रेमो डिसूजा ने या प्रभु देवा ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है। एंड काफ़ी वियर्ड चीज़ है ये, क्योंकि मुझे जब ये ये अनाउंसमेंट हुई थी इसकी कि गणपत फिल्म बना रहे हैं विकास बहल टाइगर श्रॉफ के साथ, तो मुझे ये लगा था कि प्रॉबेबली हम देखेंगे अब टाइगर श्रॉफ का कुछ नई चीज़ या उनकी एक्टिंग देखेंगे, डांसिंग और वो सब उछल कूद जो करते हैं जनरली फिल्मों में, वो हम नहीं देखेंगे। बट यहाँ पे उन्होंने यही कैच किया डायरेक्टर ने भी, और एक टिपिकल उनका जो हमेशा रहता है उछल कूद करना, यहाँ पे भी दिखता है। डिस्टोपियन फिल्म मुझे किसी भी एंगल से ये नहीं लगी और काफ़ी ख़राब लगे। वीएफएक्स भी, कुछ विजुअल्स इसके अच्छे थे, बट I don't know, मुझे समझ नहीं आया कि क्या दिखाना चाह रहे हैं और क्या बनाना चाह रहे हैं। और विकास बहल ने पता नहीं यार इतनी अच्छी फिल्में, दो इतनी सेंसिबल डायरेक्टर हैं, सुपर थर्टी और क्वीन जैसी फिल्में बनाई हैं, बट ये प्रोजेक्ट उन्होंने क्यों हाँ करी, आई डोंट अंडरस्टैंड. और काफ़ी बैड, काफ़ी बैड प्रोडक्ट है मैं कहूँगा। तो मुझे इस फिल्म से ज़्यादा कोई गणपत से उम्मीद नहीं है, मैं जानता हूँ मेरी एक्सपेक्टेशन बिल्कुल भी नहीं है और I don't know audience को पसंद आ जाए, यू नेवर नो. तो देखते हैं इसका भी क्या होता है, बट मैं तेजस तो देखना चाहूँगा कि तेजस को किस तरह का रिस्पांस मिलता है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा तेजस का और गणपत का ट्रेलर, और comment बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना और ओपिनियन अपने ज़रूर शेयर करना गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना यार, मेरा काम अगर आपको पसंद आता है। बहुत बहुत धन्यवाद, गुड नाइट, नमस्ते, शुभ रात्रि।